हेलो विल्स आइम सोम्या वेल्कम तू माई चैनल तुड़े आम क्रवाचौत मेकप लुक बाई उजिंग हिमालया डे क्रीम अभी मैं प्राइमर के लिए फेसेस का नड़ा का प्राइमर यूज कर रही हूं और उसे अच्छे से अपने फेस में ब्लेंड कर दूँगी बहुत ही अच्छा प्राइमर है स्मूथ फिनिस एक दे देता है आज कोई भी फाउंडेशन यूज नहीं करें बस यह हिमालया डे क्रीम से ही आज पूरा मेकप करेंगे यह थोड़ा सा हलका सा कवरेज भी देता है लाइक बी-बी क्रीम अभी पाउडर के लिए मैं पॉंड्स पाउडर यूज करें हूँ वैसे मुझे इतना कॉम्पैक्ट और लूज पाउडर लगना अच्छा नहीं लगता है यह हलका कवरेज देता है बहुत ही हलका अच्छा रहता है दिन बर रह जाता है फेस पे कॉम्पाक्ट या लूज पाउडर है भी लगना अभी मारा बेस्ट मेकप कंप्लीट हो गया है आइब्रो के लिए मैं मेकप रिवल्यूशन का ब्रो पॉमिट यूज कर रहे हूं इन दे सेट ग्राफ़ाइट आफ कैमरा मैं आइब्रो बना चुकी हूं अभी आइशेड हो के लिए मेकप रिवल्यूशन का पेलेट से एक पिंक कलर का सेड लेके क्रीज पे डेप करके उसको ब्लेंड कर रहे हूं एक ट्रांजिक्शन क्रुएट कर रहे हूं इन कलर का आई पेंसिल से वाइलेट कलर का आई पेंसिल से सरी आई पेंसिल है इससे में एक बेस त्यार कर लूँगी जैसे कि आइसे डो उभर के उसके उपर दोनों इस पर मैं ऐसे कर लूँगी आप देख लिजी अच्छे से आप ये घर पे भी बिलकुल भी आसानी से बना सकते हैं बहुत ही सिंपल आई में कफे उसी पेलेट से वो वाइलेट कलर का आई से डो लेके उसके उपर डबडब करके ब्लेंड कर लूँगी अच्छे से ब्लेंड कर लीजी ताकि कोई भी हर्ष लेंड ना दिखें उसके बाद इन कलर का पेलेट लेके ये सिमर पेलेट है उसमें से ये गोल्डेन सेड में बीच में लगा लूँगी अच्छे से उसे ब्लेंड कर लीजी ताकि कोई भी हर्ष लेंड ना दिखें उसके बाद हापन हाप का पिंग ग्लिटर यूज़ कर रहे हूं गोल्डेन सेड के उपर उसके बाद कलरवार का आईलेनर लेके एक विंग क्रेट करूंगी उसके बाद फैक आईलेस लगाऊंगी किंग डॉम ओफ लसेस का पैक आई फिक्सर से सरी लसेस फिक्सर से अफ कमरा फैक आईलेस लगा चुके हूं अभी फैस कांटरिंग करेंगे यह सीवाना ब्लसर पैलेट है इसमें से वह कांटरिंग सेड लेके मैं अपने होलोज अब दा चिक्स पे कांटरिंग करूंगी जो लाइन पे फोरेड पे नोज पे सब जेके पे कांटरिंग करूंगी उसी पैलेट से पिंक कलर का सेड लेके ब्लस यूज करूंगी यह मल्टी पैलेट है उसमें से कांटरिंग ब्लसर एंड हाइलाइटर सब मिल जाएगा आपको अच्छा पैलेट है अच्छा पैलेट है यूज कांटरिंग करना भूल गई थी नोज कांटरिंग तो अभी कर ले रहे हैं उसमें से यह तीन हाइलाइटर सेड मिला के हाइलाइटिंग कर रहे हैं कितना अच्छा ग्लो आ रहा है एकदम सटल सा ग्लो है कॉर्नर अफ दा आइस पे भी हाइलाइट कर रहे हूं इन कलर का पैलेट से वह वाइलेट कलर का सेड लेके मैं लोयरलेस लेंड पे लगा रहे हूं अभी लिफ्टिक के लिए बेभी हाउसमेन फ्रॉम सुगर बैंट लगा रहे हूं सेटिंग स्प्रेय लगाना भूल गई थी और इतना गर्मी भी नहीं है जो पिखल जाए मेरा मेकप सेटिंग स्प्रेय तो आज मैं लगाई नहीं हूं अभी मैं बिंदी लगा रहे हूं सिंदूर के लिए मैं कलरवार का माई मेरून सिंदूर यूज कर रहे हूं थोड़ा है भी लगा रहे हूं सिंदूर आफ्टर अल कर बाचो थे अगर अच्छा लगे तो प्लीज सब्सक्राइब टू मैं चैनल और वह बेल बटन को भी इट कर दिजिएगा ताकि नेक्स्ट वीज़ रहे हूं वीडियो आपको नोटिफिक्सन आ जाए झाल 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 झाल